दो करोड़ का पैकेज चाहिए, prompt engineering सीख लो, मिल जाएगा। ऐसे आपने बहुत सारे ऐड देखे होंगे कि prompt engineering में बहुत सारे पैसे मिल रहे हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि prompt engineering kya hai, क्या इसकी सच्चाई है, क्या आपको सही में इतने में जॉब लगेगी, अगर लगेगी तो किन की लग रही है, और आपको क्या करना पड़ेगा कि आप भी इस लेवल तक यहाँ पर पहुँच पाओ कि आपको भी दो करोड़ का पैकेज साल का मिल जाए सिर्फ prompt engineering के थ्रू। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani। यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स और एआई के बारे में काफ़ी बातचीत करता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं prompt engineering के बारे में। तो prompt engineer क्या है? Prompt engineer बेसिकली वो लोग हैं जो कि चैट जीपीटी जैसे टूल्स से, जो कि जनरेटिव एआई टूल्स है, उनसे बात करना जानते हैं, उनसे एक अच्छा आउटपुट निकालना जानते हैं। तो दे आर दोज पर्सन जो कि एक बहुत अच्छा वेल क्राफ्टेड प्रॉम्प्ट लिख दे, ताकि जो एक आउटपुट मिले वो काफ़ी ही एक प्रोफेशनल सा हो और बेटर हो, और जो भी उसका आउटपुट निकाल रहा है उनका काम आसान हो जाए। फॉर एग्जाम्पल, कंपनी में जितने भी लोग हैं, लेट्स सपोज सोशल मीडिया की टीम है, तो उनको कौन से प्रॉम्प्ट यूज़ करने चाहिए वो ये पूरे दिन बैठ के टेस्ट करेंगे, पूरे महीने भर बैठ के भी टेस्ट कर सकते हैं कि ठीक है ये वाला प्रॉम्प्ट लगेगा, कैसा आउटपुट आ रहा है, क्या वो रिलायबल है, क्या वो कंसिस्टेंट है, ज़्यादा मशीन वाला तो नहीं लग रहा है, क्या क्या चेंजेस रहेंगे, कौन से नेगेटिव प्रॉम्प्ट्स रहेंगे, सब कुछ वो हमेशा बैठ के देखते रहेंगे, उसको हमेशा अपडेट करते रहेंगे as per the latest technologies कि ठीक है अभी 3.5 है, अब 4 आ गया, अब क्लॉड आ गया, अब बार्ड आ गया। तो सोशल मीडिया टीम कौन सा यूज़ करेगी, क्लॉड यूज़ करेगी, बार्ड यूज़ करेगी, चैट जीपीटी यूज़ करेगी, या मेटा का जो भी आया है वो यूज़ करेंगे। और इमेजेस कहाँ से बनेगी, मिड जर्नी से बनेगी कि कैसे बनेगी, कैनवा से बनेगी, कौन कौन से उसमें प्रॉम्प्ट्स लगेंगे, तो वो रेगुलरली ये सारी चीज़ें बैठ के देखते हैं, प्रॉम्प्ट्स डिफाइन करते हैं, उसको रेगुलरली अपडेट करते हैं एंड देन वो टीम को पास ऑन कर देते हैं। ये होता है एक prompt engineer का काम। आगे चल के मैं आपको एक अच्छे प्रॉम्प्ट का एग्जाम्पल भी दूंगा। पहले ये समझते हैं कि हाई पैकेजेस इतने क्यों मिल रहे हैं। तो एक चीज़ ये समझो कि अगर कोई एक बंदा आके पूरे कंपनी के एम्प्लॉयज़ की efficiency को इंक्रीज कर दे इवन बाय थर्टी परसेंट, मतलब जो जिस काम को मुझे दस घंटे लग रहे थे, जो कंटेंट में लिख रहा था, जिस रिसर्च में मुझे पूरे दस घंटे लग रहे थे, अब चैट जीपीटी के या फिर कुछ भी यूज़ कर, कोई भी एआई टूल यूज़ करने के बाद उसको मुझे अब सात घंटे लग रहे हैं। अगर वो चीज़ पॉसिबल हो जाए, कोई एक बंदा आके सारी आपकी पूरी टीम की सौ लोगों की आपकी टीम है, उसमें दस बीस जन आपके सोशल मीडिया में है, आपने उनको पूरा एक prompt engineering का एक एसओपी बना के दे दिया, जिससे उनका टाइम काफ़ी बच गया and then they can work more या फिर वर्क ऑन डिफरेंट टास्क। अगर कोई एक ऐसा बंदा मिल जाए तो डेफिनेटली उसकी सैलरी यहाँ पर बहुत हाई होगी, और यही at प्रेजेंट हो रहा है। People are looking for those जो ऐसे लोग हों जो सारी टीम का काम समझ के उनके काम को आसान कर दे, उनकी efficiency बढ़ा दे और रेगुलरली उसको देखते रहे कि ठीक है ये वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर कोई ऐसा मिल जाए तो डेफिनेटली उसको दो करोड़ क्या पाँच करोड़ का पैकेज भी लग सकता है। Now I need to drop one truth bomb. वो ये है कि ये जो पैकेजेस मैंने आपको बताए, दो करोड़, पाँच करोड़, दस करोड़, एक करोड़, ये सबके नहीं लगेंगे। ये वो प्रॉम्प्ट इंजीनियर्स है जो पहले से ही बहुत ज़्यादा स्किल्ड हैं, उनको बहुत सारे टास्क पहले से पता है, वो बिना prompt engineering के भी बहुत ज़्यादा स्किल्ड हैं, वो इंजीनियरिंग भी कर सकते हैं, वो डिज़ाइनिंग, मतलब they are into multiple things and they are professional in their own thing without prompt engineering as well. And then उन्होंने prompt engineering सीख ली, उसके बाद उससे क्या हुआ, एक तो जो उनका बेस था वो काफ़ी क्लियर है, एंड then prompt engineering से अब वो दूसरे लोगों की भी हेल्प कर सकते हैं। तो प्रॉम्प्ट एक अच्छा वही लिख पाएगा जिसका बेस क्लियर हो, क्योंकि उसमें बहुत सारे टर्म्स यूज होते हैं। अब आपको पता ही नहीं है कि एंड्रॉयड ऐप की लाइफ साइकिल कैसे होती है, ऑन रिज्यूम क्या होता है, एंड then back and में नहीं पता कि कौन कौन से टर्म्स यूज होते हैं, तो आप एक अच्छा प्रॉम्प्ट कैसे लिखोगे। अगर मुझे डिज़ाइनिंग से कुछ पूछना है तो मुझे डिज़ाइनिंग के टर्म्स पता होने चाहिए, मुझे अंदर पता होना चाहिए, मुझे एग्जैक्टली पता होना चाहिए कि मुझे किस तरह की डिज़ाइन चाहिए, किस तरह के उसके बेसिक रूल्स रहते हैं डिज़ाइन के, तो वो मैं उससे वहाँ से डाल सकता हूँ। अगर मुझे कुछ इमेज बनानी है तो मुझे पता होना चाहिए कि कौन सा शॉर्ट चाहिए। For example if I talk about photographer, तो कुछ फोटोज होते हैं जो नीचे से लिए जाते हैं, like if you want to show someone जिसकी डोमिनेंस हो तो उसको नीचे से लेके और बड़ा दिखाया जाता है। तो मैं प्रॉम्प्ट भी वैसे ही डालूंगा अगर मुझे उस तरह की इमेज चाहिए कि मुझे डोमिनेंस बताना है कि if someone muscular standing down and taking photo from downward angle, तो वो चीज़ें किसको पता होगी, वो चीज़ें सिर्फ फोटोग्राफर को ही पता होगी जो उसमें प्रोफेशनली हो। तो वही लोग यहाँ पे प्रॉम्प्ट लिख पाएंगे। मेरा यही पॉइंट है कि जिनके बेसिक्स यहाँ पे क्लियर हो, जिनको एक्चुअल में पता हो कि किस तरह का आउटपुट चाहिए। सो अगर आपको किसी कंपनी के टीम का काम आसान करना है तो आपको उनका काम करना आना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि सिस्टम कैसे वर्क कर रहा है, उनका सिस्टम कैसे वर्क कर रहा है। And coming back to the point of two crore job, हाँ ये मिल रही है, लेकिन ये सबको नहीं मिल रही है, जो ऑलरेडी स्किल्ड लोग हैं उन्हीं को मिल रही है। बहुत सारे लोग ये आपको यूट्यूब पे बोल के अपने कोर्सेज शायद से भेज दे, तो थोड़ा अपना भी दिमाग लगाना, थोड़ी रिसर्च करके देखना। या ये वीडियो ही देख रहे हो तो आपकी रिसर्च यहाँ पर हो चुकी है। वैसे अब मैं आपको इसी तरह का एक प्रॉम्प्ट का एग्जाम्पल देके बताता हूँ कि एक्चुअल में डीप प्रॉम्प्ट कैसे लिखे जाते हैं बेस्ड ऑन my experience. तो मैं यहाँ पर इसको गॉड लेवल या फिर गॉड फादर प्रॉम्प्ट भी बोलता हूँ कि यहाँ पर आप एक कैरेक्टर क्रिएट कर रहे हो चैट जीपीटी के थ्रू, एंड then उस कैरेक्टर से अपने आंसर्स ले रहे हो, उस कैरेक्टर से आउटपुट ले रहे हो। इन जनरल नहीं पूछोगे, आप एक स्पेसिफिक रोल दोगे उसको, you are creating a character and you have the powers of God, आपको जो चाहिए आप लोग वो क्रिएट कर सकते हो। कॉन्टेक्स्ट देते हैं हम लोग उसको, एक टास्क देते हैं कि आउटपुट हमारा कैसा होगा वो बताते हैं, नेगेटिव प्रॉम्प्ट्स डालते हैं कि ये पर्टिकुलर चीज़ें नहीं चाहिए, इस टोन में नहीं चाहिए, and then we also set the tone. अब ये कैसे वर्क करता है, ये सारी चीज़ें क्या है, मैं कोशिश करूँगा कि इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूँ। Do let me know अगर आपको एक गॉडफादर प्रॉम्प्ट का एक सेपरेट वीडियो चाहिए तो। फॉर एग्जांपल अगर मुझे किसी इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करना है तो ये उसका प्रॉम्प्ट हो सकता है। मैंने उसको यहाँ पर एक रोल दे दिया है, उसके बाद मैंने उसको यहाँ पर टास्क दे दिया है, क्या-क्या चीज़ें हैं, मैंने उसको कॉन्टेक्स्ट दे दिया है, एंड देन ये आउटपुट मुझे कैसा मिलना चाहिए, क्या आउटपुट होना चाहिए वो मैंने उसको बेसिकली दे दिया है, क्या चीज़ें नहीं होनी चाहिए, नेगेटिव वर्ड्स, और, अ, यहाँ पर मैंने टोन भी सेट कर दिया है। और उसके बाद मैंने एक और एडिशनल लाइन कर दी है कि एडिशनल क्वेश्चंस पूछो, लेट्स ब्रेनस्टॉर्म दिस, तो उसने मुझे ये दे दिया एंड देन उसने मुझसे यहाँ पर ये और क्वेश्चंस भी पूछे हैं, और जब मैं इसका यहाँ पर आंसर दूंगा वो मुझसे फिर से यहाँ पर क्वेश्चन पूछेगा, तो एक ब्रेनस्टॉर्मिंग टाइप का सेशन हो जाएगा। इस तरह के यहाँ पे प्रॉम्प्ट्स बनाए जाते हैं, मतलब 300-500 वर्ड्स के, और जो एक्सपर्ट लेवल होते हैं, जो एक्चुअल में जो बड़ी कंपनीज में है, वो तो 500 के 1000 वर्ड्स तक के भी प्रॉम्प्ट लिख सकते हैं, और जो उससे आउटपुट आ रहा है, भले वो आउटपुट यहाँ पे 300 वर्ड्स का है, लेकिन जो प्रॉम्प्ट रहता है वो उनका काफ़ी बड़ा रहता है, क्योंकि प्रॉम्प्ट सिर्फ आपको एक ही बार लिखना है and then output you can enjoy for a longer period of time. So do let me know अगर आपको ये चाहिए तो do let me know in the comment section below. And that's it for this one. आपको आई होप कि आपको prompt engineering के कॉन्सेप्ट्स समझ में आ गए हों और कुछ जो लोग यहाँ पे बेवकूफ़ बना रहे हो उनसे भी आप लोग बच पाओ। So that's it for this one. Thank you so much for watching. I will see you guys in the next one. Good bye.